इसने कुछ बोला है shadow यह रही shadow अब क्योंकि एंगल चेंज होगा तो shadow की length भी क्या हो जाएगी चींज हो जाएगी ठीक है बई अब देखिए angle of depression जब निकालेंगे तो symmetricity से यह वाला angle कितना आजाएगा साथ आजाएगा और यह वाला angle कितना आजाएगा इसकी height को h बोल दिया और यह वाली length को x बोल दिया और इसने बोला 60 meter shorter है तो पहले पूरी बड़ी length 60 जादा होगी तो यह 60 होगी पहला relation आप यहाँ से लिख ली जी है h upon x यह equality हो जाएगा 1060 और दूसर relation h upon 60 प्लस x is equal to 1030 यानी 1 बाय रूप से यहाँ से तुम्हारे पास आजाएगा x root 3 is equal to 60 plus x upon root 3 यह गया x की value आगे 30 x की value कित्ती आगे 30 अपनको क्या निकालना है height निकालनी है न लिख दो 30 लिख दो तो 30 जैसे ही लिखा तो ही जी को स्यों आजाएगा 30 1060 यह रूप से 30 1.732 51.96 approximate 52 आजाएगा 51.90 आजाएगा 52.90 आजाएगा 54.60 दो 55.80 आजाएगा 55.20 आजाएगा 56.70 आजाएगा